आपके सामने Profit & Loss टॉपिक को ही लेकर लास्ट वीडियो हमारा Profit & Loss ता था जहां मैं आपके सामने चार सवाल लियेते हैं और मैंने बहुत ही तो अमेजिन ट्रिक डिसकस किया था आज मैं फिर से आयो आपके साथ 3 सवाल लेकर 3 question है मेरे पास बट मैं जो ट्रिक बताऊंगा आपको वो ट्रिक से आप इस question को 3 sec 4 second में कर सकते हैं यह ऐसे questions हैं जो staff selection commission exam में देखे के हैं 2017 मैं ऐसे questions देखे थे मैंने और मैं आपको बताना चाहता हूँ banking, ssc and most of the mv entrance examination जहां पर ऐसे question देखे जाते हैं तो यह वो question होते हैं एक specific type के question है जो दिखाई तो देते हैं बहुत ही simple और होते भी हैं बट बहुत ही time consuming होते हैं तो आज मैं क्या करने वाला हूँ आपके साथ हम लोग वापिस USP of our video जहां मैं सिखाऊंगा कैसे आपको ऐसे question जहां पर आप 2-3 minute ले रहे हैं उसको hardly 5-6 seconds में solve कैसे करना है तो जानना चाहते हैं बने दिये मेरे साथ इस video में मैं अभिशेक कुमार स्वागत करता हूँ आपका अभी शेकर कैलवी में तो question यह है हमारे सामने Mr. X sold 1 third, 1 fourth and remaining of its stock at 24%, 16% and 12% profit respectively find his overall profit percent question यह कहना चाहता Mr. X के पास जो stock उन्होंने 1 third, 1 fourth और बचे हुए stock को 24%, solar percent and 12% के profit मतलब उन्होंने उसके 3 parts किये इस part को 24 पर, एक part को 16% और एक part को 12% के profit पर बेचा है total per profit percent बताना है similar question यहाँ पर है RAS by 60,000 बनाना अभी यहाँ पर उन्होंने quantity दे दिया है 60,000 बनाना, जिसका cost price भी दे दिया है उन्होंने 20 रुपे पर डॉजन खरीता है और उसको उन्होंने 20 दर्जन, 15 दर्जन 25 दर्जन को 24% इस 20 दर्जन को 24% पर 15 दर्जन को 16% पर 25 दर्जन को 12% के profit पर बेचा है similar question overall profit percent बताना है and similar अभी रहा जाये थे, यहाँ पर similar आ गई तो यहाँ पर दे के similar ने अपने चॉक्लेटन को distribute किया है 4 इस to 3 इस to 5 के ratio में और बेच दिया है फिर से उनोंने 24%, 16%, 12% के profit similar question आप देख सकते मैंने हाँ जाए के profit percent same रखा है, मैं आपको समझाना चाहता हूँ यह तीनों question exactly same है क्या है, क्या type है इस question का वो द्यान से समझे इस तरह के question में अपने total stock को हमारे पस जो भी हमारा product है उसको हम लोगोंने कुछ अलग portions में बाढ़ दी है थोड़ा stock की दर, थोड़ा stock की दर, थोड़ा stock की दर इस वाले stock को इतने percent के profit या loss पर इस वाले stock को इतने percent के profit या loss पर और इस वाले stock को इतने percent के profit या loss पर बेचा है और overall पर मुझे profit या loss calculate करना हो तो कैसे करेंगे, तो मैं आपको बताऊंगा, इस तरह के question को कैसे करना है, लेकिन, एक mechanical approach भी जरू discuss करूँगा, जो आप लोग करते हैं, आपको समझ में आएगा फलक, कहां 3 minute और कहां 3 से 4 second, तो कैसे करेंगे, आप जाना चाहते हैं, तो बने रहे हैं इस वीडियो मेरे साथ, आता हूं में solution के साथ, So, solve कैसे करते हैं, ideally लोग कैसे solve करते हैं इस तरह के question को, तो मैं आपको बताऊंगा, तो मेरा question number 1 जो था, उसमें ऐसा था 1 third of the stock, उसके बाद इसको उनोंने बेचा था कुछ 24% के profit पर, उसके बाद था 1 fourth of the stock, उनोंने बेचा था 16% के profit पर, और उसके बाद remaining, remaining कितना हुआ, तो 1 third, 1 fourth को add कर देंगे और total में से subtract कर देंगे, तो आपका 1 third और 1 fourth को अगर आप add करते हैं, 1 by 3, 1 by 4, तो ये आपका आजाएगा 437 by 12, तो remaining कितना हुआ, 5 by 12, उसको उनोंने बेचा है 12% के profit पर, तो ये एक question है, अब इसमें लोग क्या करते हैं, क्योंकि उनको stock कितना है न और रेटी stock दिया था, 60 dozens, अचा उसके बाद उन्हें यहां पर कुछ stock assume करना पड़ेगा, और price भी नहीं पता है, तो कुछ price मालना पड़ेगा, तो एक काम करता हूँ, मैं साथ में ही question number 2 ले लेता हूँ as a reference के लिए, तो question number 2 आपका ऐसा है, कि question number 2 में 60 dozens आपके total के लिए है इसमें से उन्होंने 3 parts किया है, 20 dozens, उसके बाद उन्होंने किया 15 dozens और उसके बाद उनका 25 dozens, जिसको उन्होंने, अच्छा इसका cost price भी दिया है, कि इनका cost price है 20 rupees per dozens, तो अगर 7 dozens, यह question को मैं ले लेता हूँ, इसके बाद इसको refer करूँगा, 7 dozens को 20 रुपे से उन्होंने हैं, तो उनका total costing होता है 1500 रुपे, अब आप देख सकते हूँ, उसका total cost price 1200 रुपे हुआ है, अब उसने 20 दर्जन, 15 दर्जन और 25 दर्जन को अलग अलग price पर बेचा है, selling price, तो आपको question में mention क्या हुआ है, कि यह 20 दर्जन उसने कितने percent के profit पर बेचा है, तो 24% के profit पर बेचा है, और इसको उसने 12% के profit पर बेचा है, तो अगर 20 रुपे पर दर्जन costing है, 24% निकालकर आप add करेंगे, तो इसका 24% 4.8 होगा, मतलब 24 रुपे 80 दर्जन से बेचा, इसका 16% निकालेंगे 20 रुपे का, तो 3.2 मतलब 23 रुपे 20 पैसे से बेचा, और यहां पर 20 22.4 मतलब 22.4 रुपे से बेचा, तो इस तरीके से आप सॉल्फ करेंगे, देखे कितना काल्कुलेटिव होगा, आपको हर का प्राइस निकालना पड़ेगा, फिर टोटल से प्राइस, चलो मैं इसको कॉप्लीट कर देता हूं, यह आपका 20 दर्जन 24.8 से ही आपका हो तो टोटल भी 3.48 इट एट एंड दें इस वी 25 x 22.4 तो इस वाट भी 10. 55, 560 तो देखे 5, 6, 4, 96 0, 3, 48 हो हमको आच करना पड़ेगा, तो उसका टोटल सेलिंग प्राइस निकाल कर आएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं तोटल सेलिंग प्राइस हमारा हो जाएगा, पाँ देखिए आपका cost price दिया हुआ 1200 selling price आगया 1404 प्राइस सो जैसा मैंने 1404 रुपे selling price बारस रुपे cost price obviously profit हुआ कितने का profit हुआ हो देखते हैं तो मैं इसको थोड़ा रब कर दूँ आपके सामने तो यह फिर इसको रब किया मैंने तो मेरे सामने 1404 रुपे selling price है cost price 1200 रुपे है तो आप देखिए यहां पर profit जो हो रहा है वह 1404 रुपे में से 1200 रुपे minus कर दीजिए 204 रुपे का profit हो रहा है आपको percent निकालना है 204 रुपे 1200 रुपे का कितना part है चेक कर लेते हैं तो हमने चेक किया यहां पर 1212 और यहां पर 8484 17 आंसर आ रहा है आपका 17 पर सो जस्ट इतना मुझे आपको बताना था कि देखो कितना time consuming है अभी question number 1 पे आओ question number 1 में कोई quantity नहीं दिया है बट अगेन एक quantity अज्यूम करोगे तो आपने question number 2 को देखा कितना time लगने वाला solve करने में and instantly मैं question number 3 भी refer कर देता हूं question number 3 में भी कोई amount उनने नहीं दिया है बट दिया है एक amount को 4 is to 3 is to 5 में distribute किया फिर आप कोई amount assume करेंगे फिर आप कोई price assume करेंगे और फिर से देखेंगे question number 2 जितना time का assuming or lendy होगा so guys अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि कुछ भी नहीं किये विना solve कैसे करना है आपको in tino question का answer same होने वाला है हमारा आप देखना चाहते कैसे बने रही है मेरे साथ all right ऐसा कोई भी question अगर आपके सामने आता है जहां पर total objects को उसने कुछ अलग-अलग parts पर distribute कर दिया और उन अलग-अलग parts पर आपको different different profit loss हो रहा हो और overall profit and loss पूछा लिया हो ऐसे कैसे भी question को कैसे solve करना है देखे मैंने तीनो questions note कर दिया है यहां पर और देखे दो-दो second में answer करेंगे है हम लोग देखे कैसे so question में बन था one third 24% profit one fourth 16% profit and remaining which was 5 by 12 12% profit करना simple यह है कि इस जो profit percent दिया है उसका यह fraction value निकालना है मतलब one third of 24 यह निकाल लो उसके बाद one fourth of 16 यह निकाल लो और five 12 of 12 यह निकाल लो profit है सबको add करना है अगर इसमें कोई loss होता तो subtract करते तीनो profit है add कर दो add कर दो यह देख लो eight four and five eight four and five into one that is five that is equal to seventeen percent profit positive आया है इसलिए profit दूसरा question देखे जहां पर मैंने लिखा था sixty dozens के लिए थे अब उसने यहां पर उसमें value दे दिया है आपको ध्यान लखना है आपको fraction निकालना है हर इस तरह के question में तो यह जो twenty dozens यह साथ के लिए क्या fraction होगा twenty upon sixty आप देख लो this is nothing but one third यह fifteen dozens upon sixty dozens this is nothing but one fourth and this is twenty five out of sixty this is nothing but five by twelve same question देखे one third one fourth five by twelve और percentage देखे मैंने same रखा था twenty four sixteen twelve तो answer same way होने जाला है आपका कितना seventeen percent यहां ratio वाले question में भी fraction निकालना बहुत simple आपको पता है अगर किसी को नहीं पता है तो please मैंना next video refer करिए जिसमें मैं ratio पढ़ाने वाला हो तो यह देखे four is to three is to five यह देख लिए four part out of total कितने parts है four three seven five twelve this is three out of twelve this is five out of twelve so this is nothing but again one third this is nothing but again one fourth and this is five by twelve for the same percentage रादू यहां पर भी देखे answer कितना हो जाएगा आपका 17% profit to you can see how simple it is now have you observe one thing कई बार exams में ऐसे question आते हैं कि आपके पास 60 apples हैं जिसमें से पकड़ लिए 20 apples खराब हो गया जिनको 15% loss पर बेच दिया बाकी को 24% profit पर बेचा ओवराल कितना profit and loss है ध्यान रखे यह तीनों questions मैंने profit पर नहीं थे एक loss का लेकर मैं आपको समझा देता हू तो जैसा मैंने आपसे कहा एक example के तौर पर लेते हैं साथ आपल इसमें से 20 खराब हो चुके हैं सडगे हैं चालिस फ्रेश है उसमें जो खराब आपल ते उसको 15% loss पर बेच लिया और बाकी आपल को 24% profit पर बेचा ओर और कितना profit या लॉस पर सिंपल question सेम अपरोच देखो टोटल साथ apples में से 20 apples खराब हो गया fraction देख लो 20 out of 60 कितने percent के loss पर 15% ध्यान रखेगा loss है तो यह negative लेना है आपको माइनस में रख लिजाए यहां पर minus तो दिस वन थर्ड दिस फाइफ मतलब यह माइनस फाइफ हो गया इस तरह देखें 40 जो बचा आपका वन थाड यह है तो यह 2 3 हो जाएगा 20 for profit पॉजितिव ली जाहिए 2 by 3 which is 8 by 2 16 तो यहां पर यह minus 5 plus 16 आपको इसको कर देना है देख लिए जब प्लस 11 which means 11% profit अब आप समझ चुके हैं कि किसी भी इस तरीके के question को कैसे solve करना है आपको एक्साम के लिए so guys यह अप्रोच होगा आपको इस ऐसे किसी भी question को करने के लिए so इस वीडियो को हम यहां पर खतम कर रहे है और नेक्स वीडियो हम लेकर आने बाले है रेशियो और प्रपोर्शन के जिसमें आऊँगा मैं amazing question के साथ फिर से इसको सिखाऊँगा मैं आपको 2-2 second में solve करने के लिए so guys तब तक के लिए Abhishek Academy आपक तो